तो स्टूडेंट्स आपको फिर से यहाँ पे थिंक एंड से बोला गया है, यानी कि सोचो और आंसर दो। तो यहाँ पे फर्स्ट है do you help any anybody how, मतलब आपने किसी की हेल्प की है और किस तरीके से। तो yes I help other when they are in trouble, मतलब जब कोई मुसीबत में होता है तो हमने उनकी हेल्प की है। ओके, और किस तरीके से, तो once Rohan study in class first in our school, got hurt in his leg, I carried his bag and took Rohan to his house walking slowly. तो मतलब जो मैंने किसी की हेल्प की है जब वो मुसीबत में होता है, तो मैंने क्या किया था, एक बार एक रोहन नाम का जो लड़का था वो मेरे ही स्कूल में पढ़ता था, तो एक दिन उसके पैर में चोट आ गई, तो मैंने क्या किया, उसका जो बैग है वो उठा लिया और उसको धीरे-धीरे अपने घर तक, उसके घर तक उसे पहुंचा दिया। देन सेकेंड है does anyone come to school with your help, कि क्या कोई आपकी मदद से स्कूल में आया है। तो yes I help Reema studying in class first in my school living in my locality in coming to school. तो मतलब जो मतलब हमारे मेरे बाजू में जो रीमा नाम की लड़की है वो, अ, फर्स्ट क्लास में पढ़ती है, तो उसको मैं क्या करती हूँ, वो मेरी सोसाइटी में रहती है, इसलिए मैं उसे अपने साथ स्कूल ले आती हूँ। देन नेक्स्ट है who can come to school with your help only, मतलब कि कौन आपके, आपकी मदद से ही स्कूल में आता है। तो हम ये जो, अ, इस चैप्टर के अंदर जो हमने रूपल नाम की लड़की देखी, तो हम वही लिख देते हैं कि Rupal can come to school only if I help her, क्योंकि वो मेरी ही मदद से स्कूल में आती है। तो यहाँ पे आपको ये नेक्स्ट जो क्वेश्चन है उसमें मतलब बोला गया है कि how do you help this children who have a fear to come to school. आप उन बच्चों की मदद किस तरीके से करोगे जो स्कूल में आने से डरते हैं। तो आप क्या करोगे, तो हम क्या करेंगे, I tell them about the activities going on in the school. हम क्या करेंगे, जो स्कूल में जितनी भी एक्टिविटीज़ होती है उसके बारे में उसे बताएंगे। Then the teaching method of the teachers, games and different festivals we celebrate in the school. और उसके बाद जो टीचर है वो कैसे किस तरीके से पढ़ाती है, वहाँ पे कौन-कौन से, अ, गेम्स मतलब जो खेले जाते हैं और जो अलग-अलग तरीके के जो फेस्टिवल सेलिब्रेट होते हैं उसके बारे में भी उससे हम बताएंगे। और इस तरीके से उनका जो स्कूल आने का जो डर है उसे क्या करेंगे, कम करेंगे। ओके, चलो आगे देखते हैं।
तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये जो उसके बाजू वाला जो बच्चा है वो रूपल को स्कूल में लेके आता है, जिसकी वजह से उसके जो पेरेंट्स है, ये टीचर्स है, वो सब बहुत खुश होते हैं, ऐसा हमें लग रहा है। तो देखते हैं आगे क्या है लिखा हुआ। तो यहाँ पे है everybody welcome her Rupal is happy today मतलब जो भी वहाँ पे जितने भी लोग हैं, उन सब सबने रूपल का स्वागत किया और उस सबको देख के रूपल है वो आज बहुत खुश है। Her parents are happy too उसके जो माँ बाप है वो भी बहुत खुश लग रहे हैं। Teachers and students are also happy मतलब जो उसके जो टीचर्स थे वो और जो बाकी के जो बच्चे थे वो भी बहुत खुश हो गए थे। नेक्स्ट तो यहाँ पे भी आपको है थिंक एंड से सोचो और बताओ। तो फ़र्स्ट है by whose help could Rupal reach to school कि रूपल जो है वो किसकी मदद से स्कूल तक आई? तो Rupal was suffering from polio due to which the could not walk. An organization gifted Rupal with a wheelchair and hence she was able to attend the school with the help of a boy living in her neighborhood. मतलब जो रूपल है वो पोलियो से पोलियो से पीड़ित थी, वो चल भी नहीं सकती थी। तो एक जो संस्था थी उसने उसे क्या किया, व्हीलचेयर है वो गिफ्ट की और उसके बाद है जो रूपल है वो स्कूल अटेंड कर पाती है। किस तरीके से? तो उसके जो बाजू वाला जो बच्चा है वो उसे स्कूल लेके जाता है। तो इस तरीके से जो रूपल है वो उसके बाजू वाले जो लड़का है उसकी सहायता से स्कूल पहुँचती है। देन यहाँ पे है what did Ripal Rupal see while coming to school मतलब जब रूपल स्कूल में जाती है तो उसने स्कूल आते आते क्या क्या देखा? तो Rupal saw school's garden, different classes, students, teachers and playground etcetera when she come to school. मतलब जब रूपल स्कूल में आई तो उसने वहाँ पे वहाँ का स्कूल का जो गार्डन था, अलग अलग जो क्लासेस क्लासरूम थे, जब बच्चे थे, टीचर्स थे, खेलने का जो मैदान था, ऐसी बहुत सारी जो चीज़ें हैं उसने वहाँ पे देखी। तो चलो आगे नेक्स्ट क्या है वो देखते हैं। उसके बाद यहाँ पे है Rupal studies along with all the children. मतलब जो रूपल है वो बाकी बच्चों की तरह पढ़ने लगी। Tell stories, singing songs, answer this question in the classroom. और वो उसके बाद क्या कर, मतलब स्टोरीज है वो कहानी सुनाने लगी, गाने गाने लगी और आंसर भी देने लगी और क्वेश्चन भी, क्वेश्चन है वो भी क्लासरूम में करने लगी। एवरीबडी हेल्प रूपल, और सारे जो लोग हैं वो रूपल को हेल्प करते थे। तो ये आगे यहाँ पे वापस है थिंक एंड से, वापस से सोचो और कहो। तो who all might have help Rupal, मतलब किन किन लोगों ने रूपल की हेल्प की। तो इसके लिए हम आंसर लिख सकते हैं the children living in Rupal's locality, students and teachers of the school help Rupal. मतलब जो भी बच्चे हैं जो रूपल के आसपास के सोसाइटी में रहते थे, फिर स्कूल में जो स्टूडेंट्स थे और टीचर्स थे, सबने रूपल की हेल्प की। Then next है in which work of this school does Rupal need help. मतलब स्कूल में ऐसा कौन कौन सा और काम था जिसमें रूपल को हेल्प की ज़रूरत थी। तो इसके लिए हम क्या आंसर लिख सकते हैं, to get down from her wheelchair and to go to her class after coming to school and to reach her wheelchair back from the class at the time of going home. तो मतलब कि उसे व्हीलचेयर पे बैठने के लिए, फिर व्हीलचेयर पे से घर जाने के लिए और घर से वापस स्कूल आने के लिए भी हेल्प की ज़रूरत थी। फिर दूसरा हम कह सकते हैं कि when she goes washroom in the school, फिर जब वो वॉशरूम स्कूल में वॉशरूम के लिए जा रही होगी तभी तभी भी उसे किसी की हेल्प की मदद चाहिए, हेल्प की ज़रूरत होगी। फिर हम ये भी कह सकते हैं कि to go for prayer and the other programs, मतलब वो स्कूल में प्रेयर के लिए अगर उसे जाना होता है या फिर कुछ प्रोग्राम्स के लिए भी उसे अगर जाना होता है तो भी उसे हेल्प की ज़रूरत पड़ती होगी। Then है whom do you come to school with, कौन आपके साथ स्कूल जा, मतलब whom do you come to school with, मतलब आपके साथ कौन कौन स्कूल जाता है। तो यहाँ पे आप आपके जो भी फ्रेंड्स है जो आपके साथ जाते हैं तो उनका नाम आप यहाँ पे लिख सकते हो। ओके, then next है, तो यहाँ पे आपको स्टोरी है, तो यहाँ पे बोला गया है see the picture and tell the story. तो यहाँ पे आपको बोला गया है कि आप इस पिक्चर को देखिए और स्टोरी बताइए। तो चलो बच्चों, मैं आपको स्टोरी ट्राई करती हूँ, आपको अच्छे से समझा पाऊँ। तो यहाँ पे जो ये स्टोरी है तो I think वो हमें एक पॉटर की स्टोरी लग रही है, मतलब कि जो मटका बनाते हैं आ, उसकी जो स्टोरी है वो हमें लग रही है। तो चलो हम मैं आपको स्टोरी एक्सप्लेन करती हूँ। तो a potter live in a village, मतलब कि एक गांव के अंदर एक मटका बनाने वाला रहता था। He had a donkey, उसके पास एक गधा था। तो यहाँ पे मैं पिक्चर में देख सकती हूँ, इसलिए मैं आपको बता सकती हूँ कि इसके पास एक गधा था। The potter made pots from his living, वो जो आ, मतलब ये जो पॉटर था, मतलब यहाँ पे हम सेकंड पिक्चर में देख सकते हैं कि ये जो पॉटर है वो अपने घर के पास, वो जहाँ पे रहता था वहाँ पे वो क्या करता था, वो मटका बनाता था। Daily in the morning the potter went out of the village dug clay. वो क्या करता था, मतलब सुबह सुबह में वो क्या करता था, मतलब जो मटका बनाने के लिए उसे जो मिट्टी की ज़रूरत पड़ती थी तो वो लेने के लिए वो जाता था। Loaded the clay on his donkey and brought it at home. वो क्या करता था, यहाँ वो जो मिट्टी थी मतलब जो डव मतलब जो मटका बनाने के लिए उसे जो डव चाहिए था, क्ले चाहिए था, वो उठाता था और अपने डोंकी के गधे पे गधे के जो पीठ पे वो लाता था और उसे घर तक लेके आता था। He soak the clay and prepare it the making pots. वो क्या करता था, जो मिट्टी थी उसे गीला करता था, उसको भिगोता था और उसको मटका बनाने के लिए तैयार करता था। After this was done the took soak clay and place in place it on his potter's wheel. वो क्या करता था, जो मिट्टी थी उससे बना गीले करके बना लेता था, प्रिपेयर कर लेता था, फिर उसका ये जो मटका बनाने का जो चक्का है उसके ऊपर उसे वो डाल देता था। He mades pots of different shapes and size with both his hands. और वो क्या करता था, अपने हाथों की मदद से अलग अलग आकार के छोटे बड़े हैं वो मटके बनाता था। Then he bake the pots in a oven. उसके बाद क्या करता था, वो ओवन के अंदर मतलब भट्टी के अंदर जो मटके हैं उसको पकाने के लिए मतलब कि उसे पक्का करने के लिए रख देता था। The baked pots were then ready, मतलब ये जो मटके जो है वो जब तैयार हो जाते हैं, he loaded them on a vehicle and took them to nearby city for selling. और उसके बाद क्या करता था, ये जो मटके हैं वो बन के रेडी हो जाता है तो वो उसे एक जो टेंपो है या वाहन है उसके पास जो भी अवेलेबल है उसके अंदर वो डाल देता है और उसे नज़दीक के जो गांव है, शहर है, तो उसमें बेचने के लिए वो लेके जाता है। In the city he sold the pots to the trader. This was this way the potter earned his living. और उसके बाद वो क्या करता है कि जो सिटी के अंदर ये जो उसके जो मटके हैं वो बेच के आता है और इस तरीके से वो मटके बेच के अप, अपने अपने रहने के लिए मतलब अपनी लाइफ को अच्छे से मेंटेन करने के लिए वो क्या करता है, पैसे कमाता है। ओके, तो बच्चों ये स्टोरी मैंने आपको जितना मुझे समझ में आया मैंने इस तरीके से आपको समझाने की कोशिश की है। तो आप, मैं आशा करती हूँ कि आपको ये स्टोरी है वो बहुत अच्छे से समझ में आई होगी। ओके।